यह सिक्स का ट्वीलर में हर कोई परेशान है आखिर यह चेक इंजिन एरल लाइट है क्या बला क्यों यह ओन हो जाता है और सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट का बात है इस लाइट को आफ कैसे किया जाता है वेलकम तो दोस्तों हमारे चैनल और उप्टुमोटिव में यह है य जैसे ही मैं इगनिशन ओन करता हूं चेक इंजिन का जो लाइट है वो ओन हो जाता है यह तो नॉर्मल बात है क्योंकि दो से पांच सेगेंड के बाद यह लाइट आटोमेटिक आफ हो जाता है लेकिन दिक्कत तो तब आती है जब यह आफ नहीं होता है चलिए अब स्टार हूं यह लाइट आफ होता है या नहीं इस गारी में बैटरी थोड़ा वुइक है सेल्प स्टार्ट नहीं होगा बट कीक स्टार्ट से मैं दिखाता हूं जारी स्टार्ट होने पर भी यह लाइट आफ नहीं हो रहा है एक दो बार मैं और ट्राय करके देखता हूं तो यहां पर ज्यादा टाइम करूंगा सिधा चलते हैं मेन काम पर चलिए आईए साथ ही साथ कौन सा ओविडी केविल और किस एप्लिकेशन के हेल्प से यह प्रॉब्लेम सॉल्फ होता है आज के इस वीडियो में दिखाऊंगा कि चेक इंजिन लाइट ऑन होने का क्या रिजन है और इसको कैसे आफ किया ज करने का कप्लर जो बैटरी के पास है आप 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 यह है OBT केबिल यह है ELM Bluetooth और यह है फेमिल कपलर जो मेल कपलर में लेगेगा जो गारी में अटच रहता है इस OBT केबिल का खास बात यह है एक केबिल थ्री फ्रेंट की टुविलर में यूस हो सकता है तो आप लोगों को अलग-अलग करके थ्री केबिल पर्चेस करना जरू केबिल के साथ आप लोग तीनो वेरियंट का बाइक का का काम कर से रहे हैं OBT केबिल एंड Bluetooth का बाइंक लिंक अल्रेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है आप चाहे तो पर्चेस कर सकते हैं तो यहां पर ध्यान दीजिए गया प्लीज मैं कैसे केबिल एटच कर रहा हूं और यह कैसे काम करेगा यह रेट कलर का लाइट ओन होने का मतलब है केबिल सही तरीके से एटच हो गया जब ग्रीन कलर का लाइट ओन हो जाएगा इसका मतलब आपका मोबाइल का Colorado के साथ यह कनेक्ट सकसेस्फुली हो गया hai जब यलो कलर का लाइट बिंग होगा तब समझिए आपका मोबाइल का एमवास की चंशन के साथ अल्लेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, प्ले स्टोर से भी आप आसानी से इसको डाउनलोड कर सकते हैं, और एक ऑप्शन है, जब आप Bluetooth ELM पर्चेस करेंगे, तो बॉक्स में अंदर इस एप्लिकेशन का QR कोड भी रहेगा, आप वहां से भी इसको डाउनलोड कर सकते है नेक्स टेप में गारी को स्टार्ट करेंगे और चेक करेंगे गारी के साथ एप्लिकेशन सही तरीके से कनेक्ट हुआ या नहीं हुआ, तो इसको चेक करने के लिए, जैसे ही मैं थ्रोटल दे रहा हूं, मेरे मोबाइल में RPM शो हो रहा है, आप लोग देख सकते हैं, इससे क काम कर रहा है, नेक्स टेप में चेक करेंगे इंजिन एरियल लाइट क्यों शो कर रहा है, तो यहां पर देखिए, आल्ट कोट का अप्शन है, जैसे ही यहां पर मैं क्लिक करता हूं, तो एक सर्च अप्शन आ रहा है, इसको टच करने के साथ, फॉल्ट कोट सर्च होना स्टार्ट हो जाता है, जब तक 100% नहीं होता है, एप्लिकेशन स्टॉप मत कीजिए, मैं थोड़ा वेट कर लेता हूं, देखते हैं क्या झाल झाल यहां पर फॉल्ट कोट सर्च का रिजल्ट आ गया है, तो शोग हो रहा है, पी 0500 बावर ट्रेन विकल्स स्पीड सेंसर इससे ये पता चलता है विकल्स का स्पीड सेंसर में कुछ ना कुछ तो इशू है तो विकल्स का स्पीड सेंसर पोजिशन कहा है देख लीजिए मैं अल्डेडी इस गारी में स्पीड सेंसर का काम कर चुका हूँ इसलिए मैं sure हूँ कि speed sensor में कोई problem नहीं है मैं जानता हूँ आप लोगों का दिमाग में एक सवाल घूम रहा है तो फिर क्यों यह code show हो रहा है तो इस problem का भी एक solution है टॉप right पे जो three dot है वहाँ पर जैसे ही मैं click करता हूँ वहाँ पर बहुत सरा option आ रहा है उसमें से clear fault on issue option को click करना होगा यहाँ पर writing में कुछ लिखा हुआ आएगा इसका मतलब है issue को मुझे बताना होगा अभी इस vehicles में कोई भी issue नहीं है सब issue all clear है तो issue को कैसे बताए चलिए देखते हैं इसके लिए मुझे ok प्रेस करना होगा और issue फेर सर्चिंग मूट पे आ जाएगा 100% होने तक मुझे वेट करना होगा देखते हैं क्या रजल्ट आता है आप देख सकते हैं यहाँ पर चेक इंजिन का जो एरल लाइट है वो आफ हो गया है I hope दोस्तों यह वीडियो आप लोगों के लिए helpful रहा होगा तो please मेरे चैनल को like, share and subscribe कीजिए और bell icon को प्रेस करके notification all कर दीजिए ताकि मेरा आने वाला हर वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुच है और आपके एक like से मुझे बहुत inspiration मिलता है और मैं आगे भी आप लोगों के लिए ऐसे ही helpful वीडियो बनाता रहूँगा Thanks for watching आपके लिएो आपके लापके लिएीन झाल झाल झाल